हेलो दोस्तों, Avi_Mak Education में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे दिमाग हिला देने वाले rochak tathya, जिसके बारे में कम लोग जानते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल को प्रेस कर दीजिएगा तक ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। बोटॉक्स को दुनिया का सबसे खतरनाक जहर माना जाता है। इस जहर की केवल चार ग्राम मात्रा ही पूरी धरती पर मौजूद सभी लोगों को मार सकती है। तो सबसे ज़्यादा जहरीला बोटॉक्स। चीन में रहने वाले ली चिंग यू एक ऐसे व्यक्ति है जिसकी मौत 256 साल की उम्र में हुई थी। तो 256 साल तक ये जिंदा थे। लोगों का कहना है कि उन्हें दवाओं का ज्ञान होने के कारण 100 साल की उम्र में सरकार ने उन्हें पुरस्कार दिया था और 200 साल की उम्र में वह विश्वविद्यालय में व्याख्यान यानी लेक्चर दिया करते थे। इस व्यक्ति की उम्र आज भी एक रहस्य बनी हुई है कि इतने साल तक ये कैसे जिंदा रहे। गुजरात में स्थित दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का निर्माण मशहूर मूर्तिकार रामवी सुतार की देखरेख में हुआ है। रामवी सुतार जी को साल 1999 में पद्मश्री और 2016 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। हौलर नाम के बंदर की चीख पाँच किलोमीटर दूर तक दूर से भी सुनी जा सकती है। तो ये इतनी ज़ोर से चीखता है कि पाँच किलोमीटर दूर भी इसकी आवाज़ सुनाई देती है। किसी व्यक्ति की मृत्यु के बाद भी उसका मस्तिष्क सात मिनट तक सक्रिय रहता है। वह उस व्यक्ति की यादों को सपनों के जरिए दोबारा दिखाता है। तो मरने के सात मिनट तक भी दिमाग जो है वो काम करता है। भारत के झंडे में अशोक चक्र भीमराव अंबेडकर ने लगवाया था। गांधी इनके खिलाफ थे। गांधी की इच्छा चरखा लगाने की थी। क्या आपको पता है सेब को पानी में डालने पर वो डूबता नहीं है, क्योंकि इसमें 25% हवा होती है। तो एप्पल में 25% हवा होती है, इसलिए वो डूबता नहीं है।
वैज्ञानिक कहते हैं कि जब पृथ्वी का जन्म हुआ तो वह आग का एक गोला था। जब पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी होने लगी, वे उसके चारों तरफ गैस के बादल फैल गए। ठंडे होने पर ये बादल काफ़ी भारी हो गए और उनसे लगातार मूसलाधार बारिश यानी कि वर्षा होने लगी। लाखों साल तक ऐसा होता रहा। पानी से भरे धरती की सतह के ये विशाल गड्ढे ही बाद में समुद्र कहलाए। तो समुद्र की रचना ऐसे हुई है। दुनिया की सबसे महंगी चाय पत्ती का नाम डा होंग पाओ टी है। इसके एक किलोग्राम चाय पत्ती की कीमत करीब 8.28 करोड़ रुपया है, जिसका उत्पादन केवल चीन में ही होता है। तो ये है आठ करोड़, सवा आठ करोड़ का एक किलो चाय पत्ती। एक अध्ययन के अनुसार जो पुरुष एक बार में 40 पुशअप कर लेता है उसका हृदय स्वस्थ माना जाता है। इन पुरुषों को अन्य पुरुषों के मुकाबले 96% हृदय संबंधित बीमारियां कम होती है। सनातन धर्म। वैदिक काल में भारतीय उपमहाद्वीप के धर्म के लिए सनातन धर्म नाम मिलता है। सनातन का अर्थ है शाश्वत या हमेशा बने रहने वाला, अर्थात जिसका न आदि है न अंत। सनातन धर्म मूलतः भारतीय धर्म है जो किसी जमाने में पूरे भारतीय उपमहाद्वीप तक व्याप्त रहा है। हुपर हंस, यह बहुत बड़ा हंस है जो लगभग सत्ताईस हजार फीट की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम है। यह दिखने में बहुत ही शानदार होता है। नॉर्वे में ओरियो कंपनी ने एक उपग्रह पर एक उपग्रह प्रमाणित बंकर तैयार किया है, जिसमें वह अपने कुकीज़ के नुस्खे किसी भी एपोकैलिप्टिक घटना से बचने के लिए सुरक्षित एक कोडित दरवाजे के पीछे रखते हैं। यहाँ प्रत्येक कुकी पैक को सुरक्षात्मक माइलर में लपेटकर रखते हैं, जिससे माइनस एटी फ़ारेनहाइट से तीन सौ फ़ारेनहाइट के तापमान से भी कुकीज़ को बचाया जा सकता है। दुनिया की सबसे महंगी सब्जी एक लाख रुपये प्रति किलोग्राम बिकती है, जिसे बिहार के औरंगाबाद में उत्पादित किया जाता है। इस सब्जी का नाम हॉप शूट्स है, जिसे 11वीं शताब्दी में बियर में फ्लेवरिंग एजेंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था।
और अब इसका उपयोग हर्बल मेडिसिन और सब्जी के रूप में होने लगा है। इस सब्जियों में एक एसिड पाया जाता है जो मानव शरीर में कैंसर सेल्स को मारने में प्रभावी भूमिका निभाता है, जिसकी वजह से ये दुनिया की सबसे महंगी सब्जी मानी जाती है। लोग आपके बारे में अच्छा सुनने पर शक करते हैं, लेकिन बुरा सुनने पर तुरंत ही यकीन कर लेते हैं। भारत का सबसे महंगा तलाक अभिनेता ऋतिक रोशन और सुजैन खान का हुआ था। ऋतिक ने अपनी पूर्व पत्नी सुजैन को तलाक के लिए 380 करोड़ रुपए दिए थे। हांगकांग की ज्वेलरी ब्रांड कोरोनेट के मालिक अरोन शुभ ने एक बेशकीमती टॉयलेट बनाई है, जिसकी कीमत भारतीय रुपयों में लगभग 9 करोड़ 22 लाख रुपये है। सोने से बने इस टॉयलेट की सीट में कुल तीन लाख चौंतीस सॉरी तीन सौ चौंतीस पॉइंट सिक्सटी एट कैरेट के चालीस हज़ार आठ सौ पंद्रह हीरे जड़े हुए हैं, जिसमें बुलेट प्रूफ सीट लगाई गई है। तो यह है सबसे महंगा। डब्ल्यू डब्ल्यू ई मैच में कौन जीतेगा इसका फैसला पहले ही तय होता है, लेकिन मैच में जो लड़ाई होती है वो असली होती है। तो दोनों में से कौन जीतेगा उसका फैसला पहले ही हो चुका होता है, लेकिन लड़ाई जो है वो असली होती है। हवाई जहाज़ में मौजूद दोनों पायलट को हमेशा अलग-अलग खाना दिया जाता है, ताकि खाना खाने के बाद कोई भी पायलट की तबीयत खराब ना हो या पेट में किसी प्रकार की गड़बड़ी ना हो और एक ही समय दोनों बीमार ना हो, इसलिए दोनों को अलग-अलग खाना दिया जाता है। इतिहास का सबसे खतरनाक भूकंप 23 जनवरी 1556 में चीन के शानसी प्रांत में आया था। इस भूकंप ने करीब आठ लाख तीस हजार लोगों की जान ले ली थी, जिसकी वजह से यहाँ की करीब साठ फीसदी आबादी खत्म हो गई थी और 840 किलोमीटर तक का इलाका तबाह हो गया था। तो ये इतिहास का सबसे खतरनाक भूकंप था। भीमकुंड मध्य प्रदेश में स्थित एक रहस्यमयी कुंड है जो अपने पौराणिक कथाओं के लिए प्रचलित है। यह कुंड इतना गहरा है कि आज तक कोई भी वैज्ञानिक इसके पानी के मुख्य स्रोत का पता नहीं लगा पाया है। माना जाता है कि महाभारत काल में जब पांडव अज्ञातवास में भटक रहे थे, तभी द्रौपदी को प्यास लगने के कारण भीम ने अपनी गदा मारकर यहाँ पर कुंड बनाया, जिसके कारण पानी आ गया, जिसके कारण इस कुंड को भीम के नाम पर ही भीम कुंड रखा गया है।
कोस्टा रिका में यूनाइटेड फ्रूट कंपनी द्वारा साल 1930 में कई अद्भुत 16 टन वजनीय पत्थरों की खोज की गई थी। माना जाता है कि इन्हें इंसानों ने अपने हाथों से बनाया था। इन पत्थरों में से छह पत्थर के गोल सैन जोस के राष्ट्रीय संग्रहालय में रखे गए हैं। घने जंगलों में इस तरह की आकृति बनाना लगभग असंभव है, इसलिए इन पत्थरों को किसने और क्यों बनाया यह आज तक रहस्य है। दुनिया भर में पानी के बाद सबसे ज़्यादा पिया जाने वाला पेय पदार्थ चाय है। तो दूसरे नंबर पे चाय है, सबसे ज़्यादा पानी पिया जाता है, उसके बाद दूसरे नंबर पे चाय। हरियाणा रोडवेज देश की सबसे तेज गति से चलने वाली रोडवेज बस है, जिसकी औसतन स्पीड 75 किलोमीटर प्रति घंटे से लेकर 120 किलोमीटर प्रति घंटे तक है। जापान के लोग नववर्ष की खुशी मनाने सर्वप्रथम मंदिर में जाकर 108 बार घंटियां बजाते हैं। इंसान के शरीर में मौजूद क्लेविकल हड्डी को ब्यूटी बोन माना जाता है। तो इधर आप ऊपर देख सकते हैं, यह है क्लेविकॉन हड्डी जिसको ब्यूटी बोन कहते हैं। आप अपने सोच को रोक नहीं सकते, आपका दिमाग जो है वो हमेशा चलता रहता है। महाराणा प्रताप हमेशा दो तलवार रखते थे, एक अपने लिए और दूसरी निहत्थे दुश्मन के लिए। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मौत के 34 सालों बाद 1990 में भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार भारत रत्न दिया गया। तो 34 साल यहाँ पे लगा दिए गए। सांप सीढ़ी एक प्राचीन भारतीय खेल है। इस मज़ेदार खेल को 13वीं शताब्दी में कवि संत ज्ञानदेव द्वारा तैयार किया गया था। इसे मूल रूप से मोक्षपट कहा जाता है। कनाडा में स्थित योंग स्ट्रीट के नाम दुनिया की सबसे लंबी गली होने का खिताब है, जिसे गिनीज बुक में भी दर्ज किया गया है। 1896 किलोमीटर लंबी ये योंग की गली टोरंटो में झील किनारे से होते हुए ओंटारियो मिनेसोटा सीमा पर वर्षा नदी तक फैली हुई है, जो यहाँ के पांच बड़े मार्गों से जुड़ा हुआ है।
ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला लायर बर्ड संसार के सबसे सुंदर पक्षियों में से एक है। यह पक्षी नकल करने में बड़ा ही कुशल है। यह दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्तों के भौंकने की तथा कारों के हॉर्न की आवाज़ की भी नकल बड़ी आसानी से कर लेता है। पुरी के जगन्नाथ मंदिर में प्रसाद बनाने के लिए सात बर्तन एक दूसरे पर रखा जाता है और प्रसाद लकड़ी जलाकर पकाया जाता है। इस प्रक्रिया में सबसे ऊपर के बर्तन का प्रसाद सबसे पहले पकता है और सबसे नीचे का सबके बाद में पकता है। नब्बे प्रतिशत लोग अपने हंसने का कारण बताते समय अधिक जोर से हंसते हैं। टाइटैनिक जहाज़ को 31 मार्च 1909 को 3000 लोगों की टीम ने बनाना शुरू किया और सिर्फ 26 महीनों में यानी 31 मई 1911 तक इसे बना डाला। यह जहाज़ तीन फुटबॉल के मैदानों जितना बड़ा था और 31 मई 1911 को इसे देखने के लिए एक लाख से भी ज़्यादा लोग आए थे। देश में सबसे पहले बिजली साल 1879 में कोलकाता शहर में आई थी। साल 2016 में स्वीडन इतनी कुशलता से रिसाइकलिंग कर रहा था कि उन्हें कचरे की कमी पड़ गई थी, जिसके बाद उन्होंने दूसरे देश से कचरे को आयात किया था। नीचे बैठकर भोजन खाते वक्त बार-बार प्लेट की तरफ झुकना पड़ता है और फिर पीछे होने से पेट की मांसपेशियां निरंतर कार्य करती है। इससे पाचन क्रिया में बहुत सुधार आता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में यहाँ तक रखेंगे, आगे का जो भी है वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी है तो सब्सक्राइब करें और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस करें ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत ही देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप चैनल के नाम पे क्लिक करके वीडियोज़ में जाके सारे वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरी TELEGRAM चैनल और WhatsApp ग्रुप की लिंक दी हुई है, वहाँ पे जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे आपको daily newspaper, daily करंट affair, most time P PDF और लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहेगी। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.